हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे। तो गाइस आज हम नया वीडियो का बनाने चल रहे हैं। तो स्प्लेंडर का प्लस का क्लच केबल बनाने चल रहे हैं। तो आप लोग देखिए कैसे बनता है और क्या क्या मटेरियल लगता है, क्या क्या प्रोसीजर है, तो उसको देखिए। और आपको अगर थोड़ी बहुत नॉलेज मिले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर। तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं।
गाइस देखिए आज हम बनाने वाले हैं स्प्लेंडर का क्लच केबल। तो सबसे पहले हम आउटर काटते हैं नौ नंबर का। देखिए आउटर लेंगे नौ नंबर, उनतालीस इंची छः सूत काटना है मुझे। स्प्लेंडर क्लच उनतालीस इंची छः सूत आउटर साइज है। ये देखिए हम नाप नाए जा रहे हैं, नापने जा रहे हैं। ये देखिए इंची टेप से नाप रहे हैं, उनतालीस इंची छः सूत। ये देखिए हमने नाप लिया है। अब काटेंगे आउटर कटर से। ये देखिए हमने काट लिया है, एकदम परफेक्ट साइज उनतालीस इंची छः सूत होना चाहिए। ये देखिए इंची टेप से हम नाप रहे हैं सही से, ताकि छोटा बड़ा ना हो। हमारा साइज एकदम परफेक्ट है, उनतालीस इंची छः सूत। तो चलिए अब आगे के प्रोसीजर चालू करते हैं। देखिए हमने लाइनर आउटर काट लिया था। अब देखिए इसका सिरा साफ करेंगे हम हैंग कटर से। तो आप लोग देखिएगा नौ नंबर का आउटर है तो नौ नंबर का ही सब कुछ लेगा। नौ नंबर का आउटर, नौ नंबर लाइनर, नौ नंबर स्लिप, सब कुछ नौ नंबर का ही लगेगा। देखिए हमने सिरा साफ कर लिया है। अब देखिए अब हम लाइनर लाते हैं और स्लिप लाते हैं। चलिए दिखाते हैं लाइनर और स्लिप। ठीक है, देखिए हमने लाइनर और स्लिप ला लिया है। अब इसमें लाइनर डालेंगे हम। ये देखिए हमारा लाइनर एकदम बराबर है। अब लाइनर डालेंगे इसमें हम। लाइनर किसी भी तरीके किसी भी साइड से डाल दीजिए, फूल बनाना है उसके लिए तो। इसके लिए अब हम इसमें फूल बनाएंगे। ये देखिए हमने फूल बना लिया है। ये देखिए फूल बन के रेडी हो गया हमारा अभी।
ये देखिए फूल बन गया हमारा। अब इसमें हम स्लीव डालते हैं, स्लीव नौ नंबर की स्लीव डालते हैं। ये देखिए सत्ताईस इंची स्लीव है हमारा, नौ का स्लीव सत्ताईस इंची। ये देखिए हमने स्लीव डाल लिया है। ये देखिए गाइस हमने फिटिंग ला लिया है। ये देखिए होंडा रजिस्टर और होंडा नक्का, इसको बोलते हैं स्प्लेंडर क्लच सेट, ठीक है। मार्केट में मिल जाता है, स्प्लेंडर क्लच सेट के नाम से मिल जाता है। देखिए एक बार हम पास से दिखा देते हैं कैमरे के। ये देखिए छोटा वाला होंडा क्लच नक्का बोलते हैं इसको, और बड़ा वाला होंडा रजिस्टर है ये। आप स्प्लेंडर क्लच के नाम पे मिल जाएगा, स्प्लेंडर क्लच का बोल देंगे, सेट चाहिए तो दे देंगे। ये देखिए ये होंडा नक्का है। अब चलिए हम ठोकते हैं मशीन से। ये देखिए अब हम नौ नंबर की डाई बांधेंगे, जिस पे डाई नंबर है नौ सौ नंबर। अब फटाफट हम खोलते हैं मशीन से डाई और दूसरी डाई बांधते हैं। ये देखिए हमने डाई खोल लिया है, अब दूसरी डाई बांधेंगे हम क्लच का। ये देखिए ये हमारा डाई है नौ सौ नंबर का। अब इसको हम बांधेंगे मशीन में फटाफट। देखिए हमने डाई को बांध लिया है। ये देखिए डाई को बांध लिया है। अब हम इसमें ठोकेंगे छोटा नक्का फूल की तरफ। ये देखिए छोटा नक्का हम लगा रहे हैं इसमें। ये देखिए हमारा छोटा नक्का ठोक गया है। अब हम रजिस्टर ठोकेंगे, होंडा रजिस्टर। ये देखिए अब डाई में ठोकेंगे। ये देखिए हमने ठोक लिया है। एक बार हम पास से दिखा देते हैं आपको। ये देखिए, ये देखिए बड़ा वाला होंडा रजिस्टर है, छोटा वाला होंडा नक्का है। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे घंटी लाइनर, घंटी और तार। तार अड़तालीस इंची है, दो एम एम की स्टैंड वायर। पहले घंटी लगाएंगे, फिर कड़मक्खी खींचेंगे तार में, फिर डालेंगे। चलिए तार लाते हैं हम। देखिए गाइस हमने तार लिया लिया है, तार और घंटी कटमक्खी। ये देखिए ये घंटी है हमारी और ये हमारा कटमक्खी है। एक बार पास में दिखा देते हैं हम पास से। ये देखिए ये कटमक्खी है रेड कलर में, ये वाइट कलर में भी आती है और ब्लैक में भी आती है। इस पर कोई दिक्कत नहीं है, आप जो जो कलर लेना है वो मिल जाएगा। ये देखो घंटी है हमारा, ये घंटी कटमक्खी दोनों हो गया। अब हम तार में खींचते हैं इसको। अब घंटी को नक्के में लगाते हैं छोटे तरफ।
ये देखिए छोटे तरफ हम लगा रहे हैं घंटी, छोटे नक्का की तरफ घंटी लगाएंगे हम ये। अब कटमक्खी डाल रहे हैं हम तार में, ऊपर मक्खी पे चढ़ा देंगे हम। ये देखिए हमने चढ़ा दिया। अब इसमें सेक्शन फ्री ऑयल लगाएंगे ताकि तार फ्री चले, जाम ना चले। ये देखिए हम तार में तेल लगा लिए हैं। अब इसको हम डालेंगे केबल में। ये देखिए केबल में हमने डाल लिया है। अब ये केबल हमारा लगभग लगभग नब्बे परसेंट तैयार हो चुका है। अब इसका सिर्फ साइज काटना है और बुश लगा के मीनार डालना है, चार मीनार, ठीक है। तो चलिए हम साइज काटते हैं फटाफट और बुश लगाते हैं, मीनार डालते हैं इसमें। ये देखिए हमने साइज कटर लगा लिया है। अब इसका हम साइज बांधेंगे। देखिए फुट्टा से हम साइज बांधेंगे। दो इंची दो सूत आना चाहिए बुश लगा के, ठीक है। तो इसलिए हम साइज बांधेंगे दो इंची एक सूत, और एक सूत का आसपास सूत वो बुश बढ़ जाता है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। बुश कई किस्म का आते हैं, कोई कम बढ़ता है, कोई ज़्यादा बढ़ जाता है। ये देखिए हमने साइज काट लिया है। तो अब देखिए अब हम इसमें बुश लगाएंगे। कटर हटा देंगे पहले हम। देखिए कटर हटा दिया हमने, इसको साइज कटर बोलते हैं। गाइस अब देखिए हम बुश लेके आते हैं। ये देखिए ये होंडा बुश है। अब ये बुश लगा के हम इसमें ठापेंगे मशीन से। ये देखिए बुश कुछ इस तरीके का होता है। ये देखिए ये बुश है। ये देखिए गाइस हमने डाई को बांध लिया है, चार सौ नंबर डाई है बुश की। अब हम बुश लगा के मशीन पे ठोकेंगे। ये देखिए बुश लगा लिया है। अब इसको हम मशीन पे ठोकेंगे। ये देखिए हमने मशीन पे ठोक लिया है। ये देखिए ये बुश ठोकने के बाद कुछ इस तरीके दिखता है। ये देखिए अब इसमें हम चार मीनार डालते हैं। चार मीनार दो इंची दो सूत आना चाहिए बुश लगा के। ये देखिए दो इंची दो सूत है बुश लगा के। अब इसमें हम चार मीनार डालेंगे, कहीं कहीं चार कॉइल बोलते हैं, ठीक है। तो चार मीनार लेकर आते हैं हम फटाक से। चलिए ये स्प्लेंडर प्लस का है क्लच केबल, और स्प्लेंडर में भी लग जाएगा, ठीक है। हमने चार कॉइल ले लिया है, चार मीनार जिसको बोलते हैं। अब इसमें डालेंगे हम। ये देखिए आपके पास दिखा दे रहा हूँ, ये चार मीनार है, ठीक है। आप चार कॉइल भी बोल सकते हैं। तो इसको हम डालेंगे, किसी भी तरफ डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
ये देखिए पूरा बैठाना। ये देखिए ये केबल हमारा बन के रेडी हो गया है। तो गाइस अब ये केबल हमारा बन के रेडी हो गया। अभी बाइक में लग सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। स्प्लेंडर क्लच और स्प्लेंडर प्लस का क्लच ये दोनों में लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्प्लेंडर प्रो में भी लगेगा, ठीक है। तो गाइस अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी नॉलेज दी हो आपको तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कमेंट करना मत भूलिए और शेयर भी करिए साथ के साथ। चलिए फिर आगे के नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको। Bye bye.